mutual fund में investment करने से पहले आपके मन में दो सवाल आते होंगे पहले कि हम अगर investment करें तो एक साथ यह लॉंसम investment करें या SIP के तहत investment करें जो की regular interval में investment करता है तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे इसमें difference जानेंगे और इसमें कौन सा सही है कौन सा तरीका अपनाना चाहिए investment करने के लिए mutual fund में इसके बारे में पुरा detail समझ दगी कोशिज करेंगे हलो दोस्तों में निकवाल आत्सा हूँ स्वागत करता हूँ एक नए वीडियो में आज इस वीडियो में आप जानेंगे mutual fund में SIP के तायत investment करना चाहिए या लंसम investment करना चाहिए आप अगर मेरे चैनल को नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथी साथ बेल बट्म को प्रेस करें ताकि यूँग मेरे वीडियोस अफ्रोड होंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहाएगी तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो जैसे कि mutual fund बैसिकली क्या होता है mutual fund में investment करने के लिए आपको कुछ चीजों की ऊपर ध्यान दरना जरूरी हो जाता है जैसे कि अगर आपको कुछ गोल्स अचीब करना हो जैसे कि short term goals होते है long term goals होते है उसको अचीब करने के लिए आपको financial planning करने की जरूरी होते है यानि आपका terms के हिसाब से यानि आपका long term goals हो या short term goals हो उसके हिसाब से आप अगर investment amount ताय करें और आप उसका time frame ताय करें आप इजीली अपना टार्गेट को अचीब कर सकते हैं यानि आपका goal से उसको इजीली अचीब कर सकते हैं तो इससे पहले हम जानेगे कि financial planning करना जरूरी हो जाता है जब आप long term के लिए goal आपका goal long term है जैसे कि retirement planning हो तो यह long term goal होता है उसके लिए आपको financial planning करना जरूरी हो जाता है और आपको कितना amount की जरूरत है, retirement के बाद आपको कितना amount की जरूरत है, उसको calculation करना चाहिए, उससे साथ से आपको planning करके investment करना चाहिए, ताकि आपका जो goal है, easily achieve कर सकते हैं, तो इसमें दो तरीका होता है, कि investment करना सब पहले हमें समझना यह जरूरी हो जाता है, हमार पहले जरूरी हो जाता है, कुछ लोग होते हैं, जो traditional investment approach फोलो करते हैं, यह जैसे की fixed deposit यह required deposit वगेरा में investment करते हैं, ताकि उनका risk habitat कम होता है, अगर हम बात करें, mutual fund में थोड़ा risk होता है, क्योंकि यह कुछ percentage equity market में investment करता है, इसलिए थोड़ा risk भी हो सकता है, लेकिन risk को minimize क करने के लिए, fund manager का duty बनता है कि वो आपको portfolio को diversify करें, यानि mutual fund में आपका diversification मिलता है, आपका risk होता है, और कुछ ऐसी चीज़ें होती है, यानि जैसे कि अगर हम बात करें, SIP के तहता है, अगर investment करते हैं, तो इसमें भी आपका risk कम हो जाता है, और इसमें आसानी से आपना financial goal को आसानी से आप अचीज़ कर सकते हैं, तो यह तरीका अपनाने से mutual fund में थोड़ा risk होता है, लेकिन कुछ ऐसे तरीके अपनाने से, यानि जो जैसे कि fund manager की मैंने बात करी, diversification की बात करी, और SIP की बात करी, उसको follow करेंगे, तो आपका risk भी कम हो सकता है, और दूसरी बात अगर बात तेरे कुछ लोग होते हैं ऐसे, कि जो risk नहीं लेना चाहते हैं, यानि वो चाहते हैं कि उनका return है, वो fix मिले, लेकिन वो risk नहीं लेना चाहते हैं, तो आप अगर risk नहीं लेना चाहते हैं, तो fix deposit या जैसे fix deposit जैसे product में investment करते हैं, तो आपको return कम मिलता है, तो करते हैं तो आपना टाइट कर सकते हैं यह पैसा करते हैं उससे कम समय में अपना टाड़ेट कर सकते हैं या अपना गोल को फुल्फिल कर सकते हैं तो आईए basic समझते हैं कि mutual fund में investment करने से पहले हमें कौन सा तरीका अपनाना चाहिए lump sum investment अपनाना चाहिए या SIP के तहरे investment करना चाहिए पहले समझने की गोसिश करते है mutual fund का basic basic क्या होता है जैसे mutual fund होता है कि यह पैसा जोने आपके पैसा इकट्था होता है कई सारे लोगों का पैसा केट्था होता है और वह पैसा वेल डावसिवर्ट portfolio होता है उसमें कई सारे classes में investment किया जाता है जैसे equity classes होता है एक debt होता है इसका अलाबा gold होता है और उसका अलाबा जैसे real estate होता है कई सारे asset classes में पैसे investment होते हैं तो mutual fund basically follow करता है well diversified portfolio follow करता है चाहे आप equity assets class में ले लिजी या across asset class में investment होता है उसमें इसलिए आपका portfolio हो जाता है इसलिए risk भी कब हो जाता है तो यह basic fund होता है mutual fund में investment करने से आपका portfolio well diversified होता है और खासकर के professional management का benefit इसमें मिलता है क्योंकि fund managers होते हैं उनको काफी सालों का experience होता है investment में वो आपको portfolio को अच्छी तरह से manage करते हैं सो दाट आपका risk भी कम हो जाता है कर सकता है यारी एक portfolio में आप उसमें equity asset class में investment कर सकते हैं साथ ही साथ डेट में investment कर सकते हैं या तो यह ज्यादा asset class में एक mutual fund के तहरत आपके investment कर सकते हैं तो इसमें well diversification आपको देखने को मिलेगा अगर इक्वीटी असे asset class asset class के अंदर भी भी आप डेवसिविकिशन देखने को मिलेगा mutual fund में देखने को मिलता है क्योंकि वहां पर equity asset class में जैसे large meet small category stop होते हैं उसमें इसमें करता है mutual fund इसलिए well diversified portfolio हो जाता है तो इसलिए आपका risk capital को नजर में रखते हुए आप अपने तरीके से चूज कर सकते हैं कि कौन सा mutual fund में आप investment करने से सही रहेगा वैसे debt asset class में आपको थोड़ा risk भी कम हो जाता है और इसमें return भी कम होता है तो उसमें भी एक option आपके पास available है जहां आप investment कर सकते हैं तो ऐसे चार asset class में आपको investment करने का मौका मिलता है इसलिए well diversified portfolio हो जाता है तो अगर हम बात करें SIP और lump sum में difference क्या है वो आए जान लेते हैं जैसे यह lump sum investment क्या होता है कि आप एक साथ एक बड़ा amount अगर investment करते हैं तो उसको lump sum investment बोला जाता है लेकिन long sum investment में आपको यह benefit मिलता है कि आज आप एक साथ कई सारे units आप खरीद सकते हैं mutual fund में जैसे कि माल लीजे आप अगर SIP करते हैं तो उसमें limited units मिलेंगे लेकिन long sum में आपको बड़ा units मिल सकते हैं आप huge investment करते हैं इसके जलते हैं आपको huge units मिलेंगे आपको बड़ा units मिलेंगे आपको इसमें investment करने से तो यह benefit है और साथी साथ मार्केट में उतार चड़ाओं तो होता ही है लेकिन आप अगर जब investment करते हैं तो इसमें आप अगर market downside में अगर investment करेंगे तो आपको अच्छा return मिल सकता है क्योंकि market to fluctuation होता है उपर और नीचे इसका तो जाता ही रहता है उपर नीचे होता ही है आप अगर lower side में अगर investment करते हैं लॉंसम investment तो उसमें आपको काफी अच्छा return मिलने का chances है अगर हम SIP की बात करें SIP एक systematic तरीका होता है investment करने का mutual fund में जैसे कि regular interval पर investment करते हैं और इस बड़ा portfolio में investment कर सकते हैं जैसे कि आप अगर एक particular stock की अगर हम बागते रहे एक particular stock अगर उसका share का price अगर 5000 रुपे होंगे तो 500 रुपे में आपको एक भी share नहीं मिलने वाला है आप अगर directly stock में investment करते हैं तो लेकिन वहीं share अगर आप 50 share 500 रुपे अगर investment करते हैं तो 50 share एक कर सकते हैं और एक well diversified portfolio हो जाता है और इसमें risk capital कम होता है और सदी साथ इसमें आपको expense ratio याई आपका जो खर्चा होता है कम होता है इसलिए इसमें कम भी आपको expense ratio याई जो खर्चे होते हैं वो कम लगता है in comparison to जब आप directly stock में investment करते हैं तो यह basic difference हो जाता है तो इसके बाद आप समझेंगी कोसिज करते हैं साइपी में investment करना चाहिए या लॉंसम में investment करना चाहिए जैसे कि मैंने बताया कि मार्केट का condition के उपर डिपेंट करता है कि मार्केट अगर lower side पे हैं तो आपको रूपी cost average का benefit मर जाता है यारी मार्केट लोएर पे इंवस्पंट किया जाता है साइपी के तरह और upside में इंवस्पंट किया जाता है इसलिए लॉंग टॉम में आपको जो रूपी इंवस्पंट करना चाहते हैं उनको भी अच्छा benefit मिलता है अगर आप लॉंट टॉम इंवस्पंट है लेकिन मार्केट का lower side में यारी downside में इंवस्पंट करने से अच्छा profit मिल सकता है अच्छा return आपको मिल सकता है तो यह basic difference होता है लेकिन आप कभ इंवस्पंट करें लंसम और SIP कभ इंवस्पंट कर सकते हैं जैसे SIP के अगर बात करें आप कभी भी SIP को start कर सकते हैं क्योंकि SIP आप मार्केट का उपर में इंवस्पंट होता है और नीचे में इसका इंवस्पंट होता है क्योंकि आपका इंवस्पंट होता है तो यह basic difference होता है है mutual fund और mutual fund का long-sum investment में और SIP investment में तो आईए जाते हैं कि हमें कौन सा तरीका अपनाने से यानि long-sum investment से ज़्यादा return मिलने वाला है या SIP के तहर्त investment करने से आपको ज़्यादा return मिलने वाला है अगर आप यानि आपको अगर long-term goal है retirement planning जैसे आपको mutual fund करना है तो आपको तरीका अपनाने चाहिए यह ज्यादा कौन सा किसमें जादा return मिलने वाला है उसके बारे में जाल लेकिते हैं long-sum investment पर ज्यादा return मिलना है या SIP के तहर्ते नगर investment करते हैं तो आपको जादा मिलना है इसमें देख लेते हैं हम तीन एक्जांपल लिया है एक multi-cap fund का एक्जांपल लिया है और एक mid-cap और small-cap category के mutual fund का detail लिया है इसका example के तौरपे जैसे पहले अगर बात करें flexi cap fund की हमने अधिक्ते वरला flexi cap fund का एक example लिया है जिसका हम screenshot में आपको दे देंगे जैसे कि अगर देखें इसका trailing return की बात करें यह बिजले 3 साल में return दिया है 14.5.5 परसेंटेज का 5 साल का return 14.69 परसेंटेज का अगर 10 साल के return देखें यह 17.43 परसेंट का return दिया है जबकि अगर हम lump sum की बात करें lump sum investment की बात करें इसमें आप अगर 1 लाख रुपए अगर 10 साल पहले investment करते तो आपका जो amount है 4.99 लाख रुपए हो गया हो था 10 साल के बात ठीक है यह यादि लॉमसम में आप 1 साल लम्षम में 10 साल अगर इंवस्मेंट किया है अपने इस पन्ड में एक लाक रुपे यह 4,99,000 रुपे हो गया है अगर SIP की बात करें अगर SIP की तहत अगर इंवस्मेंट करतें यहीं 10,000 रुपे हर मैन अगर investment करते हैं 12,00,00,00 रुपे एकठा करते हैं 10 साल के अदर और उसके जो valuation होता है वो 31,17,00, 31,17,00,00 हो गया है तो यह difference हो जाता है अगर long sum में investment करते हैं या तो SIP के investment करते हैं इसमें price का, इसमें जो return का difference काफी हो जाता है तो इससे पता जलता है अगर आप बात करें दूसरे fund की बात करें अगर mid cap fund का आपने एक exam लिया है जैसे कि excess mid cap fund का लिया है इसका जो हुआ है इसका average return दिया है इसका देख लेते हैं जैसे कि 3 साल का return की बात करें यह 24.66% का return दिया है अगर इसका long-sum investment की बात करें अगर एक लाग रुपे अगर investment की होते हैं दस साल पहले तो आज के date में इसका valuation 6.78 लाग रुपे हो गया है करीवन यह 7 गुना आपका investment amount का 7 गुना हो गया 10 साल में अगर हम SIB की बात करें अगर इसमें 10,000 रुपे करके आप अगर मंतली SIP में investment करते हैं अगर यह 10 साल का same time frame का अगर देखें तो बारा साल के अंदर आपने बारा लाग रुपे इंवेस्ट्मेंट किया है जबकि इसका valuation as credit में 10 साल के बाद यह 38.62 लाग हो गया है तो यह आपको समझ में आ रहा हो है कि इसमें किसमें ज्यादा return मिल रहा है अगर तिसरा देखें small cap fund की बात करें इसमें हमने लिया है example SBA small cap fund के बारे में small cap fund का detail लिया है जैसे इसका जो average return है 20% का as-plus return दिया है since inception अगर तीन साल की बात करें इसले तीन साल की यह 22.69% return दिया है 5 साल में 21.90, 7 साल में 21.97 और 10 साल में यह 24% के as-plus return दिया है तो अगर इसका investment valuation की देखें अगर लंसम की बात करें अगर एक लाग रुपे आप एक साल यह लंसम investment के लिए होते हैं 10 साल पहले तो आजके डेट में यह 9.11 लाक रुपे हो गया है यह 9 गुना यह return दिया है 10 साल के अंदर अगर यह लंसम investment अगर एक लाग रुपे आपने किया होगा 10 साल पहले अगर SIP की बात करें, SIP की बात करें अगर 10.000 रुपे हर में आपने investment किया होता 10 साल पहले शुरू किये होते हैं तो इसका जो total amount investment हो गया आपका 12 लाक रुपे है जिसका valuation आजके date में 47.25 लाक रुपे हो गया है तो इसमसे यह तीन example से आपको यह समझ में आ गया होगा है कि हमें SIP के तरहते investment करना चाहिए या lump sum के हिसाफ से investment करना चाहिए आप अगर लॉंग sum investment करते हैं तभी अच्छा return मिल सकते हैं तो आप SIP के तरहत भी investment कर सकते हैं जिसमें भी अच्छा return मिल सकता है बिले तो मेरा वीडियो आपको पसंद आया लाएक शेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग मैं वेडियो